फाड़ देगा भाई अक्षय कुमार, सीरियसली बोल रहा हूँ, मजाक नहीं कर रहा हूँ। जिस तरीके से वो मैंने टीज़र देखा ना, स्टार कास्ट देखो भाई, और ये ना स्टार कास्ट देखने के बाद ना वो पुराने जो 2000 से लेके 2010, 2015 तक की जो कुछ मूवीज़ थी ना कॉमेडी, बहुत सारे स्टार कास्ट वाले रहते थे। और उनका मतलब याद करो वो जितने ज़्यादा लोग उस टाइम पे फिर भी मज़ा आता था। मतलब जैसे गोलमाल सीरीज़ पकड़ो या फिर इवन वेलकम पार्ट वन देखो, उसमें भी बहुत सारे कैरेक्टर्स थे। वो शूटिंग वाला जो एंगल रहता है, जो नाना पाटेकर वगैरह को गधा तक बोल देता है, वो वाले से लेके मतलब विजय राज था ना आई थिंक, मतलब वो स्टार कास्ट देखो, ये वाले भी स्टार कास्ट देखो जो कुछ लोग बोल रहे हैं। अभी यही यही पे कितने नीच लोग हैं रे कुछ, मतलब अक्षय कुमार को लेके निगेटिविटी भी शुरू कर दी। अब एक मूवी रिव्यू करके एक किसी ने रिव्यू डाला है, ऑफिशियल पेज है, वो बोल रहा है इरिटेटिंग स्पूफ था ये। अबे ये एक अनाउंसमेंट था, उसमें वो टीज़र भी नहीं था और इसको ये लोग इरिटेटिंग बोल रहे हैं। अभी से ही शुरू कर दिया इन लोगों ने, पहले होने तो दो कुछ, कितना रोगे यार। पता है ओ एम जी टू हीट हुई तो जल गई आप लोगों की, पर ऐसे मत करो। आपकी गदर टू से भी जलती है, आपकी ओ एम जी टू से भी जलती है, सुधर जाओ मेरे भाई। पर एक बात बोल रहा हूँ, ये मूवी धमाका है, ये movie highest grosser in the I mean Akshay Kumar sir की हाईएस्ट ग्रॉसर बन सकती है कॉमेडी वालों में, क्योंकि भाई जो मूवी हाउसफुल फोर जैसी 200 करोड़ प्लस जाती है, क्या ये 300 करोड़ नहीं जा सकती है क्या? सोचो इस बारे में। और कंफ्यूज मत होना, इस मूवी का बजट 375 नहीं है, वो हाउसफुल का है। WelcomeToTheJungle का बजट नहीं पता, हालांकि 200 करोड़ शायद हो भी सकता है, स्टार कास्ट बहुत है, पर भाई ये बाप लेवल जाएगी यार। आ, आपको लग रहा है कि यार अरे जब अनाउंसमेंट टीज़र आता है तो वो ऐसा ही रहता है। अब ये कोई एक स्टोरी, ये कोई इस टाइप की स्टोरी नहीं कि भाई मतलब यही स्टोरी होगी कि नहीं नहीं अच्छी नहीं है बुरी नहीं। अरे मतलब हेट फैलाने का भी शुरुआत से ही फैला रहे यार ये लोग। मुझे वो देख के गुस्सा आया, इसलिए वीडियो बनाया मैंने। रिएक्शन तो मैं पहले झटके में बोला था मज़ा आने वाला है। और अक्षय कुमार एक्शन, मैं चाहता हूँ यार अक्षय कुमार कॉमेडी दो मूवी बनाए तो एक्शन के तीन चार बनाए, ये मैं चाहता हूँ। पर अक्षय कुमार सर अभी सिर्फ बड़े मियाँ छोटे मियाँ, स्काई फोर्स शायद ये कुछ मूवीज़ है एक्शन वाली, पर अक्षय कुमार सर से मैं ज़्यादा एक्शन एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, पर कॉमेडी में भी वापसी की बहुत मज़ा आ गया। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। उम्मीदें बढ़ गई भाई वेलकम से। और हेटर्स को मारो रे गोली। Welcome three सैल्यूट।